नमस्कार, मैं हूं प्रदीप सिंह भाटी और आप देख रहे हैं Udaipur News चैनल। उदयपुर के प्रतापनगर थाने से कुछ ही दूरी पर चल रहे बजरी के वैध और अवैध कारोबार की खबर प्रमुखता से उठाए जाने के बाद चौतरफा Udaipur News की तारीफ हो रही है। वहीं बंदी और रिश्वत का खुलासा होने के बाद संबंधित विभागों में सनसनी फैल गई है। सभी ने अपने हाथ कुछ दिनों के लिए बजरी से जुड़े व्यवसायों से खींच लिए हैं और कारोबार पहले जैसा नहीं रहा है। इस संबंध में सोमवार को हमने माइनिंग विभाग के अधिकारी पिंक सिंह राव से बात की तो उन्होंने साफ किया कि थाने से जो रिपोर्ट सामने आई थी उसमें यशपाल सिंह का डंपर गुजरात से ओवरवेट भरकर लाना बताया गया था, उस पर कार्रवाई की गई है। वहीं जब हमने कहा कि आज तक ट्रेलर से ही रेती गुजरात से लाई जा रही है तो सिंह ने कहा कि रिपोर्ट पुलिस ने दी है, उस आधार पर कार्रवाई की है। रही बात टीपी की तो इसके लिए विभाग को पत्र भेज रखा है।
यहाँ पर जितने जने जो रेती का व्यापार करते हैं, ये गुजरात से जो माल मंगाते हैं वो तो सब रॉयल्टी पेड माल आता है,
जी जी
पर वो लोग उनका स्टॉक करके वापस उसको रीसेल करते हैं, तो उसके लिए कोई रॉयल्टी या टीपी की कोई व्यवस्था नहीं है।
जी जी।
तो इसमें क्या समस्या आ रही है सर खनन विभाग को? अभी तक ऐसी टीपी के पॉइंट क्यों नहीं बना पाए सर?
इसमें जो भी क्या नाम है, हमारे पास प्रतिवेदन आए थे government के, जो भी हमने जवाब बना के भेज दिया है जो भी डायरेक्टरेट को, है ना, तो वहाँ से जो भी डिसीजन होगा उसके बाद में ही होगा सर उसका ना।
जी जी। अब एक सवाल सर और था मेरा आपसे,
जी बताएं।
अगर मान लीजिए टीपी की व्यवस्था खनन विभाग की तरफ से विलंब हो रही है,
जी।
उसके बावजूद पुलिस विभाग और खनन विभाग आए दिन ट्रैक्टरों को, डंपरों को टीपी के नाम पर पकड़ते हैं, उसे कहाँ तक उचित मानते हैं सर?
तो आप एक दो केस बता दो सर मुझे कि हमने बिना टीपी कोई पकड़ा हो तो, या फिर क्या नाम है
बिल्कुल सर, अभी थाने के बाहर एक गाड़ी पड़ी हुई है लोकपाल सिंह जी की, अट्ठारह दिनों से वो डंपर वहाँ पड़ा हुआ है।
प्रताप नगर थाने, प्रताप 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 नगर थाने में,
हाँ, प्रताप नगर थाने में, और आप लोगों ने उसकी जो डिमांड निकाली वो डेढ़ लाख रुपए की निकाली है।
तो उसमें क्या वो, वो एक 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 मिनट मेरी बात तो सुन लीजिए आप। पुलिस वालों ने पकड़ा था, क्यों पकड़ा था?
जी जी जी
पुलिस वालों ने जब्ती दी थी, पुलिस वालों ने पकड़ा था उसको,
जी।
तो उस हमारे पास सूचना ही थी, उसके बाद हमने भेजा था टीम को।
आपके विभाग से वहाँ डेढ़ लाख रुपए की डिमांड निकली हुई सर उनकी,
ऐसा है यदि मान लो इलीगल होगा तभी तो डिमांड निकाली है ना सर उसने।
तो इनलीगल क्या है सर? वही तो जानना चाह रहे हैं कि अगर टीपी की व्यवस्था आपकी तरफ से नहीं है तो इनलीगल वो क्या काम कर रहे हैं?
ऐसा है सर, आप पहले केस को समझो, उसके बाद हम मुझसे पूछना क्या केस था वो।
जी। वो केस ये था कि उन्होंने स्टॉक से माल भराया।
नहीं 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 नहीं, जो जो पुलिस ने मुझे रिपोर्ट पेश की है उसमें ये था कि वो गुजरात से भर के लेके आए थे, ठीक है,
जी।
गुजरात तो डंपर कैसे जाएगा सर, आप खुद ही सोचें।
अब देखो, मेरे पास जो रिपोर्ट आई थी उसकी बिहाफ पर जो केस बनाया था उसको मैं आपको बता ब्रीफ कर रहा हूँ।
जी जी जी।
यदि आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप ऑफिस आके जानकारी ले सकते हो।
मैं तो ऑफिस में ही हूँ सर आपके।
हाँ, तो ऑफिस में हो तो क्या जिस केस की बात कर रहे हो आप, उस केस में ये था कि जो हमको सूचना भेजी थी वो डंपर गुजरात से आया था, उसके पास में कुछ टन की रवाना थी और उसके उसमें ओवरलोड टन था, उसकी पेनल्टी लगाई गई है
जी।
ना ना कि बिना कहना आप जो केस बता रहे हो। पहले आप केस एक बार आपको पुलिस की तहरीर चाहिए तो उसकी कॉपी मैं आपको उपलब्ध करवा देता हूँ, ठीक है।
नहीं सर, पर मैं आपको एक बात बता दूं जानकारी के लिए कि कभी भी डंपर यहाँ से भर के नहीं जाता, यहाँ से जो जाते हैं ट्रेलर जाते हैं जिनमें माल आता है।
अरे सर, जो जो जिस जिस केस की आप बात कर रहे हो उस केस पे उस केस के बारे में तो बताऊंगा सर मैं आपको।
जी।
आप बोल रहे हो कि भाई वो ऐसा हो रहा है, कहना ठीक है, कहना आप मुझे दूसरी जगह बताओ, वहाँ पर भी कार्रवाई कर देंगे यदि आपकी जानकारी है तो।
मैं तो आपकी सारी बातों से सहमत हूँ, आप जो कह रहे हैं वो सब सही होगा सर, पर मैं तो ये पूछना चाह रहा हूँ कि खनन विभाग जिम्मे।
भाई जो भाई मेरे बात मैं मेरी मेरी बात सुनो, पुलिस मे, मेरी बात सुनो आप पहले एक मिनट मेरी बात सुनो।
जी जी
पुलिस डिपार्टमेंट ने मुझे जो लिख के दिया उसके बिहाफ पे ही तो कार्रवाई करेगा ना डिपार्टमेंट।
जी बिल्कुल, आप उस पर ही कार्रवाई करेंगे सर।
तो उसी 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 के उसी जो पुलिस डिपार्टमेंट ने हमने लिख को दिया है पुलिस डिपार्टमेंट ने कि भाई ऐसे ऐसे हमने तहरीर में ये इस तरह जब डंपर रोका ये कार्रवाई हुई, उसके उसी के बिहाफ पे माइनिंग डिपार्टमेंट ने कार्रवाई की है,
ठीक है, अब मैं वापस इसी चीज़ पे आता हूँ, मैं वापस इसी चीज़ पे आता हूँ।
ठीक है। और यदि आपको जानकारी एक एक अरे सर ऐसा है, मैं कहीं मीटिंग में हूँ, मैं फ्री हो गई नहीं आपको, या तो मैं अभी एक घंटे में आऊँगा तो आपको डिटेल चाहिए तो ऑफिस में मैं आपसे डिस्कशन कर लेना आप, अभी मैं मीटिंग में हूँ, है ना सर।
खनिज अभियंता पिंकराज सिंह की माने तो ओवरवेट बजरी होने की वजह से उसका डंपर जब्त हुआ है और एन जी टी के साथ चालान रसीद करीब डेढ़ लाख का बना है। वहीं यशपाल सिंह ने कहा कि वह उदयपुर के स्टॉक से ही बजरी भरकर लाया था और पुलिस ने जबरन उसका डंपर जब्त किया और विभाग ने कार्रवाई की है। चलिए अब आपको मिलवाते हैं यू डी ए तहसीलदार रंजीत सिंह से, जिन्होंने साफ किया है Udaipur News मामले को संज्ञान में लाया है। टीमें भेजकर दिखवाते हैं कि कौन कौन सी यू डी ए की जमीन पर बजरी का कारोबार किया जा रहा है। जांच में पुष्टि होने पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
बजरी के लिए एक अभियान चला रखा था, जिसमें हमने पाया कि बहुत सारे जनों ने अपना गोदाम बनाने के लिए यू आई टी की जमीन का उपयोग हुए कर रहे हैं, तो उनसे किसी तरह का किराया या लीज पर आपने उनको दे रखी है जमीन?
अभी तक ऐसा कोई मामला संज्ञान में नहीं आया है, अभी आपके द्वारा ये बताया गया है, तो हम हमारी टीमों से एक बार की सर्वे करवा लेते हैं। उसके बाद में अगर ऐसा कोई भी प्रकरण आएगा तो उनके खिलाफ जो है लीगली जो भी एक्शन है वो हम जो है काम में लाएंगे।
जी, तो अब ये माना जाए कि जो अवैध ढंग से जो वहाँ पर अपना कारोबार कर रहे थे, अब शीघ्र ही उन पर शिकंजा कसा जाएगा।
बिल्कुल, उनके खिलाफ हम जो है अग्रिम एक दो दिन में ही जो है त्वरित कार्रवाई करते हुए टीमों को भेज के इनका सर्वे करवा के और इनके खिलाफ लीगल एक्शन जो है करना सुनिश्चित।
शिवम कार बाजार, उदयपुर का सबसे भरोसेमंद कार बाजार, जहां आपको मिलेगी उचित दर में बेस्ट कार्स। हमारे यहां पर सर्टिफाइड यूज्ड कार्स फाइनेंस सुविधा के साथ उपलब्ध है। आपके बजट में मिलेगी शोरूम जैसी कार। शिवम कार बाजार के साथ खरीदिए कार और शिवनारायण रेबारी के यहाँ एक बार जरूर पधारे। उदयपुर शिवम कार बाजार, आर के चौराहे, Suhagpura road, Udaipur. Mobile number nine eight two nine four one zero seven two two, nine six one zero zero one two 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 one.